नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 27 अक्टूबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मतदाता सूची में ऐसे आसान तरीके से दर्ज कराएं नाम। नियोजित शिक्षकों को लेकर शिक्षा विभाग का आदेश। अगले तीन वर्षों में ढाई हजार बसों की होगी खरीद, बनेंगे 700 नए बस स्टॉप। सभी जिलों में जल्द सक्रिय होंगे निगरानी कोषांग। हार्दिक पांड्या की गैर मौजूदगी में महत्वपूर्ण खिलाड़ी को लेकर हरभजन सिंह ने किया खुलासा। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BHEL में 75 ट्रेनी भर्ती के लिए आवेदन शुरू। भारत सरकार की नवरत्न कंपनियों में से एक भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि BHEL ने सिविल, मैकेनिकल और ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट में कुल 75 सुपरवाइजर ट्रेनी के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन शुरू किए गए हैं। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह BHEL के करियर पोर्टल careers dot B H E L dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 नवंबर रात 11:45 बजे तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो कैंडिडेट के पास संबंधित विषय में मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से डिग्री होनी चाहिए। ऐसे में लिमिट की बात करें तो अधिकतम आयु सीमा 27 साल है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। मतदाता सूची में ऐसे आसान तरीके से दर्ज कराएं नाम। अगर आप भी उनमें से हैं जो मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मतदाता सूची में नाम दर्ज करवाने के लिए आपको H T T P S colon slash slash voters dot E C I dot G O V dot in slash पर जाना होगा या वोटर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मतदाता सूची का प्रारूप प्रकाशन 27 अक्टूबर 2023 यानी कि आज किया जाएगा। वहीं दावा एवं आपत्ति आज से 9 दिसंबर 2023 तक किया जा सकता है। इसके बाद दावा आपत्तियों का निष्पादन 26 दिसंबर 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा और मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन 5 जनवरी 2024 को किया जाएगा। इसके अलावा 28 अक्टूबर, 29 अक्टूबर, 25 नवंबर और 26 नवंबर 2023 को विशेष अभियान दिवस भी आयोजित किया जाएगा, जिसमें सभी मतदान केंद्र स्तरीय पदाधिकारी, सहायक निर्वाचक निबंधन पदाधिकारी तथा निर्वाचक निबंधन पदाधिकारी के द्वारा अपने अपने क्षेत्र में आयोग के निर्देश के अनुसार मतदाताओं का पंजीकरण कार्य करेंगे। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे Maner Sharif के बारे में। Maner Sharif Patna से लगभग 30 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम की ओर है। किसी समय यह सोन और गंगा नदी के संगम पर बसा हुआ था। आज का मनेर करीब 2000 घरों का एक कस्बा है और सड़क किनारे कुछ दुकानें हैं जिसमें दैनिक जीवन में काम आने वाली चीजें मिल जाती हैं। यहाँ का नुकदी का लड्डू बहुत मशहूर है। मनेर किसी समय मुस्लिम संस्कृति का Bihar में सबसे पुराना केंद्र था। 11वीं शताब्दी में और उसके बाद भी यह सूफी फकीरों का आध्यात्मिक केंद्र बना रहा। यहाँ समूचे हिंदुस्तान से सूफी संत आए करते थे और सूफी मत के प्रसार के लिए उपाय सोचा करते थे। मध्य युग के मुस्लिम इतिहास में मनेर का नाम बड़ी इज्जत के साथ लिया गया है। आज भी मुसलमानों के लिए दिल में इसके प्रति बहुत आदर है। साल में यहाँ दो बार दो फकीरों की पुण्यतिथि मनाई जाती है। उस समय धर्म प्राण मुसलमानों का बड़ा मेला लगता है।
मनेर में समय दो दरगाह है, बड़ी और छोटी। बड़ी दरगाह Bihar के मुसलमानी धर्म स्थानों में सबसे ज्यादा पवित्र गिनी जाती है। इसमें महान सूफी संत हजरत मखदूम यहिया मनेरी की कब्र है। Bihar में ethanol के लिए मक्का उत्पादन पर जोर। राज्य सरकार के द्वारा ethanol का उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रदेश में मक्के का रकबा बढ़ाने का फैसला लिया गया है, जिसके तहत राज्य के सभी जिलों में मक्के की खेती पर जोर देने और 100 फीसद हाइब्रिड बीज लगाने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि Bihar सरकार के द्वारा इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए किसानों को इसके लिए बीज पर अनुदान के अलावा अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराने की पहल की जा रही है। Bihar कृषि विभाग के अनुसार राज्य में इस बार एक दशमलव पाँच शून्य लाख एकड़ क्षेत्र में मक्का की खेती करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें लगभग बारह हजार क्विंटल तक मक्का उत्पादन का भी लक्ष्य तय किया गया है। इसको लेकर विभाग की ओर से सभी कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विश्वविद्यालय, किसान सलाहकार एवं कृषि समन्वयक को किसानों को जागरूक करने का निर्देश दिया गया है। नियोजित शिक्षकों को लेकर शिक्षा विभाग का आदेश। Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा से चयनित हुए अभ्यर्थियों में अट्ठाईस हजार दो सौ शिक्षक ऐसे हैं जो पूर्व से कार्यरत हैं, यानी कि नियोजित शिक्षक हैं। ऐसे में इन शिक्षकों को लेकर अब Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा निर्देश जारी किया गया है, जिसके तहत यह कहा गया है कि काउंसलिंग के बाद चयनित शिक्षकों को प्रारंभिक प्रशिक्षण के लिए भेजा जा रहा, जिसमें पूर्व से भी नियोजित शिक्षक शामिल है। ऐसे में ये नियोजित शिक्षक अब प्रशिक्षण में भाग नहीं लेंगे, बल्कि वे अपने पुराने स्कूल में योगदान देंगे। इसलिए वे सभी नियोजित शिक्षक जो वर्तमान में प्रशिक्षण केंद्र में हैं, वह जल्द से जल्द वहां से प्रस्थान करें और अपने अपने स्कूल में शिक्षण कार्य करने के लिए पहुंचे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग की ओर से यह फैसला स्कूलों में विद्यार्थियों के पठन पाठन में बाधित न हो, इसलिए लिया गया है। Diwali-Chhath में रेलवे चला रही साठ स्पेशल ट्रेनें। त्योहार में रेल से यात्रा करने वाले यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे के द्वारा अक्टूबर दिसंबर माह में लगभग 60 special train चलाई जा रही है। इस बारे में पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों के अलावा स्टेशनों पर अतिरिक्त टिकट काउंटर भी खोले गए हैं। इसके साथ ही सुरक्षा के सभी खास ख्याल रखे जा रहे हैं। रेलवे सुरक्षा बल स्टेशनों पर लगातार निगरानी रख रही है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यात्री के सुरक्षा में कोई चूक न हो। इसके अलावा स्टेशनों पर डॉग स्क्वाड के साथ रेलवे सुरक्षा बल को भी तैनात किया गया है। वीरेंद्र कुमार के द्वारा बताया गया कि प्रमुख स्टेशनों पर सुरक्षा बल और पुलिस प्रशासन के अलावा स्काउट एवं गाइड की भी तैनाती की जा रही है। साथ ही यात्रियों की सहायता के लिए प्रमुख स्टेशनों पर may I help you desk बनाया गया है। इसके अलावा चिकित्सा सहायता बूथ भी स्थापित किए गए हैं। भारत में खुलेगा राज्य का पहला plastic waste management संस्थान। बहुत जल्दी Bihar के भागलपुर के अलीगंज में राज्य का पहला plastic waste management संस्थान खुलने वाला है, जिसमें छात्रों को वेस्ट प्लास्टिक को तरह तरह से उपयोग करना और उससे ईंधन बनाने की प्रक्रिया में जानकारी दी जाएगी। बता दें कि राज्य में plastic waste management संस्थान खोलने के लिए रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के द्वारा मंजूरी दी जा चुकी है।
मालूम हो कि इस संस्थान के बिल्डिंग निर्माण में एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और चार दशमलव पाँच करोड़ रुपए से मशीनों की खरीद के लिए ग्लोबल टेंडर जारी किया जाएगा। इसकी प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। इस बारे में सीपेट के अधिकारी अभित लाकड़ा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि संस्थान में छात्रों के लिए उच्च स्तरीय lab, classroom, heater lab, training hall, tinkering hall की व्यवस्था की जाएगी। वहीं यहाँ से पढ़ने के बाद छात्रों को अच्छे पैकेज पर नौकरी भी मिलेगी। अगले तीन वर्षों में ढाई हजार बसों की होगी खरीद, बनेंगे सात सौ नए बस स्टॉप। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा आने वाले तीन वर्षों में करीब ढाई हजार बसों की खरीद की जाने वाली है। इसके लिए विभाग की ओर से पूरी तैयारी कर ली गई है। बता दें कि इन बसों का परिचालन उन मार्गों पर होगा जहां के लोग बसों की सुविधा के लिए दूर जाते हैं। इस बारे में अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इन बसों के आने से कई नए रूटों के लोगों को फायदा होगा और वह बस सेवा से सीधे जुड़ेंगे। वहीं इसके अलावा परिवहन विभाग की ओर से राज्य में सात सौ से अधिक नए बस स्टॉप बनाने का भी निर्णय लिया गया है। इसको लेकर विभाग की ओर से सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी गई है ताकि प्राथमिकता के आधार पर नए बस स्टॉप का निर्माण किया जा सके। वहीं शहरों से पुराने बस स्टॉप को हटाए भी जाएंगे। ग्रामीण सड़कों की निगरानी को हर प्रमंडल में बनेगा कोषांग। राज्य में ग्रामीण सड़कों की गुणवत्ता को और बेहतर बनाया जा सके और उस पर निगरानी रखी जा सके, इसको लेकर सभी कार्य प्रमंडलों में गुणवत्ता कोषांग का गठन किया जाएगा, जिसमें सेवानिवृत्त इंजीनियरों की सेवा ली जाएगी, जिनकी नियुक्ति कार्य प्रमंडलवार होगी। बता दें कि ये गाँव में बनने वाली सड़कों पर नजर रखेंगे और साथ ही मरम्मत की जाने वाली सड़कों की भी रिपोर्ट विभाग को सौंपेंगे। मालूम हो कि इस निगरानी को टीयर टू का दर्जा दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में एक लाख ग्यारह हजार छह सौ छब्बीस किलोमीटर ग्रामीण सड़कें हैं। इंजीनियरों की सेवा बाह्य एजेंसी के द्वारा ली जाएगी। विभाग की ओर से इनकी सीधी नियुक्ति नहीं की जाएगी। ऐसे में बाह्य एजेंसी का काम होगा कि वो विभाग को जरूरत के अनुसार इंजीनियर मुहैया कराए। इसके लिए विभाग की ओर से एजेंसियों को नवंबर तक का समय भी दिया गया है। राजद विधायक के निजी कार्यालय पहुंच आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका ने जमकर किया हंगामा। पिछले लंबे समय से हड़ताल पर चल रही आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका अपने मांग पर अब तक अड़ी हुई हैं। इसी कड़ी में बीते दिन Bihar के nawada जिले में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका अचानक राजद विधायक के निजी कार्यालय पहुंची और वहां जमकर नारेबाजी किया। इस दौरान इनके द्वारा राजद विधायक को एक विज्ञापन भी सौंपा गया, जिसमें उनके पांच सूत्री मांग शामिल है। वहीं विधायक के द्वारा ज्ञापन को ग्रहण करते हुए सभी कार्यकर्ताओं को आश्वासन दिया गया और कहा गया कि हम आपके सभी जायज मांगों के साथ हैं और इस संबंध में मंत्री से भी बात करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि आपके मांगों को विधानसभा सत्र के दौरान पटल पर भी जारी करेंगे। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे मंजुल सिन्हा के बारे में। मंजुल सिन्हा एक भारतीय टेलीविजन निर्देशक है। सैनिक स्कूल तिलैया से हाई स्कूल पास करने और बाद में उन्नीस सौ सतहत्तर में पुणे में भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान से स्नातक करने के बाद मंजुल सिन्हा निर्देशन में अपना करियर बनाने के लिए बॉम्बे आ गए। कई छोटे टेलीविजन विज्ञापनों का निर्देशन करने के बाद उन्हें पहला बड़ा ब्रेक ये जो है जिंदगी से मिला, जो भारतीय टेलीविजन पर पहले सिटकॉम में से एक था। उन्होंने कई आगामी फिल्म निर्माताओं, लेखकों और अभिनेताओं का मार्गदर्शन किया है। उनमें इकबाल प्रसिद्धि के विपुल के रावल उल्लेखनीय हैं। 2004 में उन्हें उनतीसवें रेडियो और television advertising practitioners association of India पुरस्कारों के लिए न्यायाधीशों के पैनल में शामिल किया गया था। Bihar में शादी करने पर सरकार से पैसे लेने के लिए ऐसे करे आवेदन। Bihar में इंटरकास्ट मैरिज को बढ़ावा मिल सके इसको लेकर Bihar सरकार की ओर से एक योजना चलाई जा रही है, जिसका नाम है Bihar अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन योजना। बता दें कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। हालांकि इसके लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत वर वधु Bihar के स्थायी निवासी होने चाहिए। लड़की की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और लड़की की न्यूनतम उम्र 21 वर्ष होनी अनिवार्य है। वर वधु में से कोई एक पक्ष अनुसूचित जाति या जनजाति से होना चाहिए, वहीं दूसरा पक्ष ओबीसी या सामान्य जाति से हो। विवाह हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत शादी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और इस योजना का लाभ शादी के एक साल के भीतर आवेदन करने पर ही मिलेगा। ऐसे में वो लोग जो इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं वो इसके लिए Bihar अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन योजना के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना का लाभ उठाने के लिए जिन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है उनमें शादी का रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र, वर वधु का जाति प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, राशन कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, वर वधु के संयुक्त बैंक खाते की डिटेल और मोबाइल नंबर शामिल है। बक्सर में बन रहा देश का पहला साइलो गोदाम। बहुत जल्दी Bihar के बक्सर के इटारी में देश का पहला साइलो गोदाम बनकर तैयार होने वाला है। फिलहाल इसका निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। ऐसे में यह अनुमान लगाया जा रहा है कि यह कार्य वर्ष 2024 के मार्च महीने तक पूरा कर लिया जाएगा। मालूम हो कि साइलो गोदाम का निर्माण पायलट प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है, जिसमें आधुनिक रूप से अनाज का भंडारण करने की व्यवस्था होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साइलो गोदाम का निर्माण 11 एकड़ में किया जा रहा है, जिस पर खर्च होने वाली अनुमानित लागत 33 करोड़ रुपए की है। यह एक बड़ा स्टील के ढांचे की तरह होता है, जिसमें कई बेलनाकार टैंक होते हैं जो नमी और तापमान में प्रभावित नहीं होते और यही वजह है कि इसमें लंबे समय तक अनाज का भंडारण बिल्कुल सुरक्षित रखा जा सकता है। इसमें रेलवे साइडिंग का जरिए बड़ी मात्रा में अनाज की लोडिंग अनलोडिंग की जा सकती है। सभी जिलों में जल्द सक्रिय होंगे निगरानी कोषांग। बहुत जल्द ही राज्य सरकार के द्वारा Bihar के सभी जिलों में निगरानी कोषांग गठित कर उन्हें सक्रिय करने का काम किया जाएगा। बता दें कि अभी तक राज्य के 25 जिलों में निगरानी कोषांग का गठन हो चुका है, तो वहीं शेष जिलों में गठन कार्य जल्द ही सक्रिय कर दिए जाएंगे। बता दें कि इस निगरानी कोषांग में एक डीएसपी, एक वरीय उप समाहर्ता।
समेत अन्य विभाग के पदाधिकारियों को रखा गया है। वहीं जिन जिलों में निगरानी कोषांग का गठन कर दिया गया है, उसे सक्रिय करने को लेकर निगरानी विभाग के द्वारा संबंधित जिलों के डीएम को आदेश दे दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निगरानी कोषांग के सक्रिय होने से भ्रष्टाचार से जुड़ी कार्रवाई में तेजी आएगी। वहीं अगर किसी जिले में किसी सरकारी पदाधिकारी या कर्मी के स्तर से घूस मांगने की शिकायत आती है तो उस पर जिला स्तरीय निगरानी कोषांग के द्वारा ही कार्रवाई की जाएगी। दिन में मौसम बना रहेगा शुष्क, सुबह शाम सताएगी ठंड। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में इन दिनों लोगों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा। दरअसल सुबह शाम लोगों को ठंड का एहसास हो रहा तो वहीं दोपहर में तीखी धूप का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही रात में ओस पड़ रही है, जिसके कारण लोगों को अब सिहरन का एहसास होने लगा है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार अगले पांच दिनों तक मौसम इसी तरह बना रहेगा। राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में उतार चढ़ाव जैसे हालात बने रहेंगे। बता दें कि इन दिनों पछुआ हवा का प्रवाह बना रहेगा। प्रदेश के अधिकांश भागों में सुबह के समय धुंध छाए रहने की संभावना है। प्रदेश के हिमालय की तलहटी वाले इलाकों में सुबह के समय हल्के स्तर का कुहासा छाए रहने का पूर्वानुमान है। मून मिशन के लिए रोवर चैलेंज प्रोग्राम में अपनी प्रतिभा दिखाएंगे Bihar के लाल। Bihar के भागलपुर ध्रुवगंज निवासी गोपाल जी का नासा के द्वारा एचईआरसी प्रोग्राम के लिए चयन किया गया है। ऐसे में अगर सब कुछ ठीक रहता है तो नासा के आगामी मून मिशन में इनके द्वारा तैयार किए गए रोवर के तकनीक का नासा इस्तेमाल कर सकती है। मालूम हो कि इस प्रोग्राम के लिए नासा की ओर से विश्व भर से बहत्तर टीमों का सिलेक्शन किया गया है, जिसमें से भारत के तीन टीम शामिल हैं और इन तीन टीम में से एक team young mind research development है, जो कि गोपाल जी की संस्था है और इसका नाम नासा के द्वारा काइजेल रखा गया है। ऐसे में अब काइजेल टीम और उसके मेंटर गोपाल जी 2024 के अप्रैल महीने में अमेरिका जाएंगे, जहां नासा के द्वारा इनके रोवर तकनीक को देखा जाएगा और अगर बहत्तर टीमों में से गोपाल जी के रोवर का तकनीक योग्य साबित होता है तो उन्हें नासा की ओर से पुरस्कृत किया जाएगा और साथ ही इनके रोवर को मून मिशन में इस्तेमाल किया जाएगा। मैथिली में बनी पहली वेब सीरीज नून रोटी का प्रीमियर। बीते दिन Bihar सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा की मौजूदगी में मैथिली भाषा में बनी पहली वेब सीरीज नून रोटी का प्रीमियर हुआ। बता दें कि इसके कुल आठ एपिसोड है, जिसका पहला एपिसोड लोग फ्री में देख सकते हैं। वहीं इस वेब सीरीज में मुख्य कलाकार के तौर पर दिवाकर झा, आदर्श भारद्वाज, ऋषभ कश्यप, मनीष कौशिक, निखिल मिश्र, प्रज्ञा झा, सत्येंद्र झा, सोहेल सुल्तान, प्रशांत राणा और सुमित श्री के नाम शामिल हैं। वहीं इस वेब सीरीज में एक गाना है जिसे प्रिया मल्लिक के द्वारा गाया गया है। इस दौरान मंत्री संजय झा के द्वारा कहा गया कि यह एक ऐसी वेब सीरीज है जिसे आज पूरे परिवार के साथ बैठकर देख सकते हैं। मैथिली भाषा में ज्यादा मीठापन है, यह Bihar का अकेला संवैधानिक भाषा है। वहीं वेब सीरीज के डायरेक्टर विकास झा के द्वारा बताया गया कि इसे मधुर मैथिली के यूट्यूब चैनल पर देखा जा सकता है। इस फिल्म में न केवल समस्या बल्कि उसके समाधान को भी तलाशने की कोशिश की गई है।
लालू यादव ने राहुल गांधी को लेकर कही ये बात। बीते दिन 26 अक्टूबर को Bihar की राजधानी patna में स्थित सदाकत आश्रम में मौजूद कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री श्रीकृष्ण सिंह की जयंती पर समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने सभी को संबोधित करते हुए राहुल गांधी को लेकर अपनी कुछ बातें कही। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने कहा है कि देश भर में हम सत्ता में आएंगे तो जाति जनगणना करवाएंगे और जाति जनगणना जरूरी भी है। उन्होंने कहा कि सामाजिक न्याय का झंडा हम लोग बुलंद रखे हुए हैं और राहुल गांधी ने सामाजिक न्याय के झंडे को अपनाया है। हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं। Bihar से हवा देश भर में फैलेगी और नरेंद्र मोदी, अमित शाह और आरएसएस का सुपड़ा साफ कर दिया जाएगा। इसके साथ ही लालू यादव के द्वारा यह भी कहा गया कि हमारे द्वारा patna के गांधी मैदान में एक बार फिर से बड़ी रैली आयोजित की जाएगी, जिसका नारा होगा भाजपा हटाओ देश बचाओ। शिक्षक नियुक्ति को लेकर मांझी की मांग पर जेडीयू का जवाब। इन दिनों Bihar में शिक्षक भर्ती परीक्षा परिणाम के जारी होने के बाद एक तरफ जहां अभ्यर्थियों के द्वारा इस पर गड़बड़ी का आरोप लगाकर हंगामा किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा भी इसको लेकर एक बड़ी मांग कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि सूबे के बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति घोटाले में जॉब फॉर मनी स्कैंडल को लेकर यदि ईडी की एंट्री होगी तो घमंडिया गठबंधन के लोग कहेंगे चुनाव है तो छापेमारी हो रही है। नियुक्ति घोटाला हो या ट्रांसफर पोस्टिंग घोटाला, ईडी की एंट्री होनी चाहिए। मोदी सरकार में कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचने वाला। वहीं अब उनके इस मांग पर जेडीयू की ओर से समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी के द्वारा जवाब देते हुए कहा गया है कि यदि किसी तरह की गड़बड़ी होगी तो जांच होगी और जांच तो होते ही रहती है। उन्होंने कहा कि किसी के मांग पर जांच हो सकता है, लेकिन जीतन राम मांझी को इस तरह के बयान से बचना चाहिए। बुजुर्ग नेता हैं, इतने बड़े बसे स्तर पर कहां-कहां बहाली हो रही है, इसलिए इसका स्वागत करना चाहिए। मध्य प्रदेश चुनाव के लिए जेडीयू ने जारी की दूसरी लिस्ट। कुछ दिनों पहले ही जेडीयू पार्टी की ओर से मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पांच सीटों पर अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई थी। वहीं अब जेडीयू की ओर से दूसरी सूची भी जारी कर अन्य पांच सीटों पर अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी गई है। यानी कि अब तक जेडीयू की ओर से मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कुल दस उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी गई है। बता दें कि जेडीयू की ओर से जारी किए गए दूसरी सूची में जिन पांच उम्मीदवारों के नाम शामिल है, उनमें नरियावली विधानसभा सीट से सीताराम अहिरवार, गोटेगांव विधानसभा सीट से प्रमोद कुमार मेहरा, बहोरीबंद विधानसभा सीट से पंकज मौर्य, जबलपुर उत्तर विधानसभा सीट से संजय जैन और बालाघाट विधानसभा सीट से विजय कुमार पटले का नाम शामिल है। हार्दिक पांड्या की गैर मौजूदगी में महत्वपूर्ण खिलाड़ी को लेकर हरभजन सिंह ने किया खुलासा। हार्दिक पांड्या के चोटिल होने के कारण उनकी गैर मौजूदगी में खेलने वाले महत्वपूर्ण खिलाड़ी को लेकर भारतीय टीम के पूर्व ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि हार्दिक पांड्या का अगले दो मैचों में खेलना मुश्किल है।
पांड्या की गैर मौजूदगी में सूर्य कुमार यादव बहुत महत्वपूर्ण बन जाते हैं। वो नंबर छह की अहम पोजीशन पर बल्लेबाजी करेंगे। वो पिछले मैच में थोड़े दुर्भाग्यशाली रहे। वो विराट कोहली के साथ खेलते हुए गलत तरह से रन आउट हो गए। उन्होंने कहा कि अगर सूर्य कुमार यादव क्रीज पर जमते तो न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच इतनी दूर तक नहीं जाता। विराट कोहली जब तक क्रीज पर नहीं थे तब तक चिंता की बात नहीं थी, लेकिन सूर्या इस टीम के अहम सदस्य हैं। मेरा मानना था कि अगर उन्हें मौका मिलेगा तो इस पर रन आउट की भरपाई कर देंगे। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हाल ही में वनडे सीरीज में उनका प्रदर्शन शानदार था। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह ने उन्नीस को भारत में जम्मू कश्मीर के विलय को स्वीकार कर लिया। केंद्र सरकार ने 2008 में अखबार उद्योग के पत्रकारों और गैर पत्रकारों को अंतरिम राहत की अधिसूचना जारी की। स्वतंत्रता सेनानी और क्रांतिकारी जितेंद्र नाथ दास उर्फ जतिन दास का कलकत्ता में जन्म 1904 को हुआ। भारत के राष्ट्रपति के आर नारायणन का जन्म 1920 में हुआ। फिल्म जगत के साथ साथ भजनों से खास पहचान बनाने वाली अनुराधा पौडवाल का जन्म उन्नीस सौ बावन में हुआ। भारत के शतरंज खिलाड़ी दूसरे ग्रैंड मास्टर दिव्येंदु बरुआ का जन्म उन्नीस सौ छियासठ में हुआ। मुगल साम्राज्य के तीसरे शासक अकबर का फतेहपुर सिकरी में 1605 को निधन हुआ। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी ब्रह्म बांधव उपाध्याय का निधन 1907 में हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सम्मिलित होने वाले प्रमुख भारतीयों में से एक टी एस एस राजन का निधन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। गांधी जी के निजी सचिव प्यारे लाल का निधन उन्नीस सौ बयासी में हुआ। मशहूर भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी विजय मर्चेंट का निधन उन्नीस सौ सतासी में हुआ। भारत के प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार डॉक्टर नगेंद्र का निधन उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता प्रदीप कुमार का निधन 2001 में हुआ। ट्विटर पर आया वीडियो और ऑडियो कॉल फीचर। ट्विटर पर वीडियो और ऑडियो कॉल फीचर के आने की शुरुआत हो गई है। इसकी जानकारी एलन मस्क के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर शेयर की गई है। बता दें कि इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाकर प्राइवेसी एंड सेफ्टी ऑप्शन में आना होगा। यहाँ आपको डायरेक्ट मैसेज पर क्लिक कर ऑडियो और वीडियो कॉलिंग के ऑप्शन को ऑन करना होगा। यदि ये फीचर आपके अकाउंट पर लाइव होगा तो ये आपको दिखाने लगेगा, वरना आपको थोड़ा इंतजार और करना होगा। इस फीचर को ऑन करते ही आप ये भी तय कर पाएंगे कि आपको कौन कॉल कर सकता है। दरअसल आप ऑडियो और वीडियो कॉल को सिर्फ कॉन्टैक्ट या फिर जिन लोगों को आप फॉलो करते हैं या फिर ऐसे लोग जो वेरीफाइड है उन तक सीमित कर सकते हैं। मालूम हो कि ट्विटर पर आया ऑडियो और वीडियो कॉल फीचर व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम की तरह ही है, यानी इसका इंटरफेस एक जैसा ही है और आपको टॉप राइट कॉर्नर में ऑडियो वीडियो कॉल का ऑप्शन मिलता है। वायरल में आज हम बात करेंगे लॉटरी की पेशकश के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे लॉटरी की पेशकश के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी पत्र में 25 लाख रुपए की लॉटरी की पेशकश का दावा किया गया है। पंजीकरण शुल्क के रूप में 6100 रुपए के भुगतान पर प्राप्तकर्ताओं को करना होगा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि लॉटरी घोटालों से सावधान रहे, ऐसे ईमेल का जवाब न दे, कभी भी अपनी व्यक्तिगत वित्तीय जानकारी किसी के साथ साझा न करें।
901 पॉइंट्स टूट गया सेंसेक्स, डूबे निवेशकों के तीन लाख करोड़ रुपए। बीते दिन घरेलू स्टॉक मार्केट पर एक्स्ट्रा प्रेशर देखने को मिला। बता दें कि बीते दिन निफ्टी दो सौ चौसठ दशमलव नौ शून्य पॉइंट्स यानी एक दशमलव तीन नौ प्रतिशत की गिरावट के साथ अठारह हजार आठ सौ संतावन दशमलव दो पाँच और सेंसेक्स नौ सौ दशमलव नौ एक पॉइंट्स यानी एक दशमलव चार एक प्रतिशत की गिरावट के साथ तिरसठ हजार एक सौ अड़तालीस दशमलव एक पाँच पर बंद हुआ। मालूम हो कि बीते दिन निवेशकों के करीब तीन लाख करोड़ रुपए डूब गए। वहीं बीते दिन केवल पांच शेयर ही ऐसे रहे जो ग्रीन जोन में बंद हुए। उनमें Axis bank, ITC, HCL tech, IndusInd bank और एनटीपीसी के नाम शामिल है। वहीं सबसे अधिक गिरावट के साथ जो शेयर रहे उनमें M and M, Bajaj finance और सियान पेंट के शेयर शामिल है। मालूम हो कि छह कारोबारी दिनों में गिरावट से निवेशकों के सत्रह दशमलव छह एक लाख करोड़ रुपए डूबे हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट में जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में हार्वर्ड लॉ स्कूल ने वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार किसे प्रदान किया है? Option A D Y Chandrachud, option B Ranjan Gogoi, option C M Hidayatullah, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए डी वाई चंद्रचूड़। अगला सवाल, हाल ही में वनडे वर्ल्ड कप में दो बार पांच विकेट हासिल करने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? Option A Virat Kohli, option B Shubman Gill, option C Mohammed Shami, option D Ishan Kishan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद शमी। अगला सवाल, हाल ही में कौन से पुराने वंश Bihar से नहीं थे? Option A Maurya, option B Gupta, option C Kalinga, option D Nanda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कलिंग। अगला सवाल, muzaffarpur बमकांड में किस क्रांतिकारी को उन्नीस सौ आठ में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई थी? Option A Prafulla Chandra, option B Khudiram Bose, option C Kedarnath Chatterjee, option D Baba Thakurdas. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी खुदीराम बोस। अगला सवाल, Bihar के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Option A Bhola Pawan Shastri, option B Krishna Vallabh Sahay, option C Shri Krishna Singh, option D Deep Narayan Singh.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्री कृष्णा सिंह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, श्वेता रॉय, सीमा कुमारी, पंचम वर्मा, खुशी शर्मा, फातिमा खातून, उमेश ऋषिदेव, स्नेहा, प्रयाग सिंह, कस्तूरी कुमारी, कोनर शर्मा, अंकित कुमार, रामप्रिया विद्यार्थी, ऋतु जीतू, रवि कुमार, राम कुमार, कौशल सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र की सड़कों की स्थिति कैसी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।